कई बच्चे सोचते हैं सेवा कैसे बढ़ेगी, अच्छे अच्छे जिज्ञासु पता नहीं कब आएंगे, कब तक सेवा की भाग दौड़ करनी पड़ेगी। लेकिन सोचने से सेवा नहीं बढ़ती। असोच बन बुद्धि को फ्री रखो तो बाप की शक्ति मदद के रूप में अनुभव करेंगे और सेवा की वृद्धि स्वतः होगी। Baba करावनहार है और करने के निमित्त मैं आत्मा हूं, इसको कहते हैं असोच, अर्थात एक की याद। Baba करा रहा है तो किससे करा रहा है? आपको अपना समर्पण ऐसा दिखाना है कि Baba आपसे कराए। सबसे तो नहीं करा पाता ना, क्यों नहीं करा पाता? क्योंकि सब समर्पण भी तो नहीं करते कि आपका चिंतन आए कि आपसे ये करा सकते हैं। जब भी कुछ भी करने का समय आए तो Baba को मेरा ध्यान आए, ऐसा बनना चाहिए या ऐसा, क्योंकि Baba सोचता तो होगा ना, अच्छा इससे कराऊं, नहीं नहीं इसकी तो अवस्था ही ठीक नहीं है, इससे कराऊं, नहीं नहीं इसका तो ऐसे है, नहीं इसको कुछ ना ना इसको कुछ कह दिया तो इसका ऐसा हो जाएगा। बताओ कैंसिल हो गया ना आपका पार्टी। फिर कहते Baba ना विश्वास नहीं रख रहा या ऐसा नहीं हो रहा। और सोच का मतलब समझते हो? उस कार्य के निमित्त ही आपके संकल्प चले और बाकी कुछ छोड़ नहीं, तो Baba आपसे कराएगा। कहीं सोचते हैं सोच चो Baba जैसा कराना करा ले, और इतने सुस्तड़ इतने स्लो कि Baba खुद ही हाथ लगा कर ले भाई कर ले थोड़ा सा। ऐसा नहीं, जो कार्य अगर दे दिया ना, उस कार्य को सिद्ध करने के लिए अपने चिंतन को चलाए। ये नहीं कि हाँ वे Baba ने, Baba करा लेगा करा लेगा, ऐसे वाले ज्यादा है जिनको यही नहीं पता और सोच का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ ये पॉइंट है ना, तो ध्यान रखो। Baba करावनहार है और करने के निमित्त मैं आत्मा हूं, इसको कहते हैं सोच, अर्थात एक की याद। अब Baba की याद में होंगे, वो उस कार्य के निमित्त आपको Baba ने बनाया, तो उसके प्रति आपके संकल्प जरूर चले, लेकिन व्यर्थ की तरफ आपकी बुद्धि ना जाए। ये आ सोच। अब आप घर से कहीं व्यापारी जब निकलते हैं तो आना होगा जिसने आ जाएगा, बिकना होगा बिक जाएगा, बैठे हैं हाथ पे हाथ धर के, ऐसे चलते हैं क्या कोई कारोबार? सोच तो चलाओगे ना, कैसे कैसे क्या करना है। जब तक सोच नहीं चलाओगे तो कैसे? अब ये सोच तो तभी चलेगी जब आपका बुद्धि समर्पित होगी Baba की तरफ, तो तो Baba टच भी करे ना। अब आपको क्या टच करे Baba, आपकी सोच ही नहीं चल रही। आपको लगता है Baba ने कहा था असोच, चद्दर तानी सो गया, अशोच Baba ने कहा। अर्थ तो समझ लो ना, अशोच का अर्थ क्या होता है कि उसी कार्य के प्रति सोच, बाकी कुछ व्यर्थ ना सोच। और ये तब होता है जब एक बाप की याद होती है, वरना नहीं। वरना आप किसी कार्य के प्रति कुछ करने लगेंगे, व्यर्थ इतना आ जाएगा कि बाप की याद तो कहीं और ही छूट जाएगी। तो Baba करावनहार है और करने के निमित्त मैं आत्मा हूं, इसको कहते हैं सोच अर्थात एक की याद। उन्हें कोई चिंता हो नहीं सकती। जहां शुभ चिंतन है वहां कोई चिंता नहीं।